Okay, so very good morning all of you. Welcome to Gate Academy, welcome to Unacademy. So कल हमने क्लासिफिकेशन वाला पार्ट स्टार्ट किया था। क्लासिफिकेशन में हमने एनर्जी एंड पावर सिग्नल्स का डिस्कशन स्टार्ट किया था। ऑब्वियसली बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स उसमें रिमेनिंग है। तो जस्ट मैं आपको अगर एक आ, बात बताऊं कि हमने अभी तक के जो बेसिक एक डिस्कशन किया था उसमें अगर मैं सम कंक्लूजन सॉर्ट ऑफ में जाऊं, ठीक है, तो आपके पास यहाँ पे एक ऐसा सिग्नल हो सकता है जो कि बाउंडेड हो, क्लोज्ड हो, मतलब फाइनाइट मैग्नीट्यूड और फाइनाइट ड्यूरेशन हो। ये हमेशा आपको एनर्जी सिग्नल्स मिलेगा। These type of signals are always energy signal. These type of signals are always energy signals. Minute, excuse me. Very good morning all of you.
Okay, yeah, so sorry for inconvenience. Okay, so ठीक है, let us continue. Okay, so कल तक हमने जो पढ़ा था उसका एक बेसिक सा कंक्लूजन सॉर्ट ऑफ मैं आपको बता रहा हूं, एंड then उसके आगे फिर हम कंटिन्यू करेंगे। वॉइस एंड ऑल एवरीथिंग आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। सो ठीक है, I had some work, दो मिनट का वर्क था वो हो गया है, so I am back now, ठीक है। सो, कल का पहला कंक्लूजन, अगर एक क्लोज्ड सिग्नल है, what do we what do we mean by closed signal, जिसका फाइनाइट ड्यूरेशन है और एम्पलीट्यूड भी हमेशा फाइनाइट मेंटेन करेगा। Always they are energy signal. Example की अगर मैं बात करूं तो एक रेक्टेंगल सिग्नल है, एग्जांपल की अगर मैं बात करूं तो एक रेक्टेंगल सिग्नल है, A rectangle T by tau, A rectangle T by tau, the energy is A square tau. A rectangle T by tau, energy is A square tau. A rectangle T by tau, energy is A square tau, ठीक है। नेक्स्ट कैटेगरी हमने देखा था कि एक ऐसा सिग्नल जिसका ड्यूरेशन भले ही इनफाइनाइट हो, एक ऐसा सिग्नल जिसका ड्यूरेशन इनफाइनाइट हो सकता है लेकिन इंफिनिटी पे जाके उसका मैग्नीट्यूड जीरो हो जाना चाहिए। इंफिनिटी पे जाके उसका मैग्नीट्यूड जीरो हो जाना चाहिए, इंफिनिटी पे जाके उसका मैग्नीट्यूड जीरो हो जाना चाहिए, ठीक है। ये एक्सपोनेंशियल एक साइड भी हो सकता है, किसी भी एक साइड, लेफ्ट हैंड साइड भी हो सकता है, राइट हैंड साइड भी हो सकता है, या ये एक्सपोनेंशियल दोनों तरफ भी हो सकता है। सो, यहां पे ऐसे सिग्नल्स जिसको हमने स्टेटमेंट क्या लिखा था, ध्यान से देखिए। So magnitude tends to zero as mod of t tends to infinity, ठीक है, और obviously infinite duration, obviously infinite duration, obviously infinite duration, obviously infinite duration. Example अगर मैं बताऊं तो energy of e to the power minus A T U T, energy of e to the power of minus A T U T, ये हमने कैलकुलेट किया था वन अपॉइंट टू ए। ये सब आपके कैलकुलेशन में ऑलरेडी आपके नोट्स में है कल में, जस्ट मैं कंक्लूजन बता रहा हूं ताकि एक कनेक्टिविटी हो सके और एक फ्लो में हम आगे बढ़ सके। और इसी में एक लास्ट पार्ट था कि जितने भी पीरियोडिक सिग्नल्स होते हैं, जितने भी पीरियोडिक सिग्नल्स होते हैं, जितने भी पीरियोडिक सिग्नल्स होते हैं, they are always power signal, they are always power signal, they are always power signal. Sinusoidal signal की बात मैंने की थी कल, तो मैंने आपको जस्टिफिकेशन तो नहीं बताया था, बट हाँ सीधे आपको आंसर लिखवा दिया था। तो अभी के लिए भी अगेन आप इसको नोट कर लीजिए, और एज एंड when जैसे जैसे कॉन्सेप्ट्स आगे होते जाएंगे, जो अगर बचे हुए भी जस्टिफिकेशंस है वो वन बाय वन आपके कंप्लीट होते जाएंगे। ठीक है, सो ये हो गया आपका ए स्क्वायर बाई टू। ठीक है, सेम कॉस में भी होगा, omega t plus phi is equal to a square by two. ठीक है, सो चाहे वो साइन हो चाहे वो कॉस हो, तो फ्रीक्वेंसी और फेज पे डिपेंड नहीं करेगा, that will depend only on the magnitude and that will be a square by two, that will be a square by two, that will be a square by two. ठीक है, that will be a square by two. ठीक है, चलो सेशन को लाइक कर दो सभी लोग एक बार, फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। All of you please like this session, और जो लोग इस सेशन को बाद में रिकॉर्डेड देखेंगे आप लोग भी प्लीज लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। ओके, आ, कल एक सिग्नल हमने ऑलमोस्ट एक्सपोनेंशियल वाला वन साइडेड वाला देखा था, तो हम बात कर लेते हैं हम डबल साइडेड एक्सपोनेंशियल सिग्नल की। ठीक है, सो बात कर लेते हैं हम डबल साइडेड एक्सपोनेंशियल सिग्नल की। ये आपका डबल साइडेड एक्सपोनेंशियल है। ठीक है, इक्वेशन आपको देख के समझ में आ रहा होगा। राइट हैंड साइड में अगर आप देखोगे तो डिकेइंग एक्सपोनेंशियल है, राइट हैंड साइड में अगर आप देखोगे तो ये डिकेइंग एक्सपोनेंशियल। अगर मैं राइट हैंड पार्ट की बात करूं तो डिकेइंग एक्सपोनेंशियल है। लेफ्ट में अगर आप देखोगे तो टाइम जैसे जैसे बढ़ रहा है तो मैग्नीट्यूड बढ़ रहा है ना, जैसे ये टाइम के बढ़ने के साथ मैग्नीट्यूड कम हो रहा था तो ये डिकेइंग एक्सपोनेंशियल है, टाइम के बढ़ने के साथ मैग्नीट्यूड बढ़ेगा तो ये आपका कौन सा है, ये आपका इंक्रीजिंग एक्सपोनेंशियल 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 है। ठीक है, इस सिग्नल को हम बोलते हैं e to the power minus a mod of t. This is double sided exponential. इसको हम बोलते हैं डबल साइडेड एक्सपोनेंशियल, इसको हम बोलते हैं डबल साइडेड एक्सपोनेंशियल। ठीक है, देखो सिंपल सी मैथमेटिक्स होती है। मॉड टी का कॉन्सेप्ट मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, मॉड टी का कॉन्सेप्ट मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि मॉड ऑफ टी क्या होता है, it is equal to minus t for negative time and it is equal to plus t for positive time. Already ये मैंने आपको बताया हुआ है पिछली क्लासेस में। अगर मैं यहां पे इस मॉड की डेफिनेशन को यूज करूं तो ध्यान से देखिए, e to the power minus a mod of t, E to the power minus a mod of t, e to the power minus a mod of t, तो ये होगा e to the power minus a t u t, so I am so sorry, e to the power minus a t for positive time. So देखो पॉजिटिव टाइम पे mod of t equal to t, positive time पे mod of t is equal to t, तो e to the power minus a t, and negative time पे mod of t minus t हो जाएगा, माइनस माइनस कैंसिल आउट होके प्लस हो जाएगा, सो ये हो जाएगा e to the power a t। वही चीज है देखो, this is e to the power minus a t for positive time and this is e to the power a t for positive time. Decaying exponential for right hand side, increasing exponential for left hand side. Completely अगर मैं देखूंगा तो ये कन्वर्जिंग सिग्नल है, मतलब मैग्नीट्यूड कहीं भी इनफाइनाइट नहीं जा रहा है, मैग्नीट्यूड कहीं भी इनफाइनाइट नहीं जा रहा है for this double sided exponential. बाहर निकलोगे तो पानी और बोल देना, कॉफी भी। ये कहीं भी मैग्नीट्यूड इनफाइनाइट नहीं जा रहा है, हमेशा फाइनाइट मैग्नीट्यूड है और ये कन्वर्ज कर रहा है, ठीक है। तो ये आपका है डबल साइडेड एक्सपोनेंशियल। तो चलो इस सिग्नल के लिए भी, अच्छा इसमें एक और अच्छा कॉन्सेप्ट है, इसमें आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ध्यान से देखिए, कोई भी देखो अगर कभी t greater than zero और t less than zero में अगर कोई भी सिग्नल स्प्लिट है तो आप इसको बहुत इजीली लिख सकते हो। ध्यान से देखिए, e to the power minus a t है, ये देखो e to the power minus a t, e to the power minus a t है, पॉजिटिव टाइम है तो इसको u of t से मल्टीप्लाई कर दो। तो ध्यान से अगर आप देखोगे तो ये पार्ट यही हुआ ना, इस पार्ट को मैं बोल सकता हूं ना, ये e to the power minus a t positive side में है तो ये u of t हो गया क्योंकि ये पॉजिटिव टाइम पे है। अगर आप इसको देखोगे तो ये e to the power a t negative side में है तो ये u of minus T हो गया, e to the power a t negative side में है तो u of minus T हो गया। बस इसी को यहां पे कंटिन्यू कर रहा हूं, इसी को यहां पे कंटिन्यू कर रहा हूं, तो e to the power a t u of minus t। Session को लाइक कर दीजिए सभी लोग, press the like button. Okay, so ये डबल साइडेड एक्सपोनेंशियल है। मैं एनर्जी निकालूंगा इस सिग्नल की, लेकिन लेकिन थोड़ा सा और कंफर्टेबल हो जाते हैं सिग्नल के साथ। तो एक बार एज अ गुड कंक्लूजन आपके नोट्स के लिए मैं इसको एक बार दोबारा बना लेता हूं सिस्टमैटिक वे में, ठीक है। पहले भी हमने सिस्टमैटिक वे में ही किया, बट ये कंक्लूजन, ठीक है। सो ये आपका एक्सपोनेंशियल, ये आपका एक्सपोनेंशियल, सिंपल सा लॉजिक है। ये पॉजिटिव टाइम है, पॉजिटिव टाइम में डिकेइंग एक्सपोनेंशियल है, so e to the power minus a t। ये नेगेटिव टाइम है, नेगेटिव टाइम पे इंक्रीजिंग एक्सपोनेंशियल है, e to the power a t।
क्योंकि ये पॉजिटिव टाइम है और positive time u of t से एसोसिएटेड होता है और negative time u of minus t से एसोसिएटेड होता है। तो ये होता है e to the power minus a t u of t। ये part e to the power minus a t u of t होता है। एंड ये पार्ट की अगर मैं बात करूंगा तो ये e to the power a t u of minus t, e to the power a t u of minus t, e to the power a t u of minus t, e to the power a t u of minus t। और इसी को मैं मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के फॉर्म में भी लिख लेता हूं। तो पहले तो ये सिग्नल लिख लेते हैं। So e to the power minus a mod of t। तो यहाँ पे मैथमेटिकल फॉर्म में अगर मुझे लिखना है तो e to the power minus a mod of t, इसको मैं अलग अलग कंडीशंस में लिख सकता हूं, जैसे e to the power minus a t है पॉजिटिव टाइम के लिए और e to the power of a t है नेगेटिव टाइम के लिए। ठीक है, e to the power minus a t positive time के लिए, e to the power a t negative time के लिए। तो यहां पे आप इसको e to the power minus a mod of t, तो ये हो गया e to the power minus a t u t plus e to the power a t u of minus t, e to the power minus a t u t plus e to the power a t u of minus t। तो ये ऐसा नहीं है कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कंपलसरी है, बट ये कॉन्सेप्ट हमें पता ही होना चाहिए अगर हम signals and systems पढ़ रहे हैं तो। अगर कोई भी signal t greater than zero के लिए तो वो u of t से कनेक्टेड होगा, और अगर वो t less than zero के लिए तो वो u of minus t से कनेक्टेड होगा। अब हमें थोड़ा सा इसका बेसिक समझ में आ गया। मैं एक स्टेप और इसको आगे बताऊंगा ताकि एकदम आपका हंड्रेड परसेंट कंफर्ट लेवल, मतलब निन्यानवे परसेंट भी नहीं चाहिए हमें, कंफर्ट लेवल जो है वो एकदम हंड्रेड परसेंट ही चाहिए। तो यहाँ पे मैं इसको इस वे में आपको शो करूंगा। ये लास्ट जस्ट है, इसके बाद हम एनर्जी कैलकुलेशन पे जाएंगे। We will go to the energy calculation. So देखो, ये सिग्नल तो हमने पहले ही पढ़ा था, e to the power minus a t u t, ठीक है, ये तो हमने पहले भी पढ़ा हुआ है, इसमें कुछ भी नया नहीं है आपके लिए। ये देखो, ये सिग्नल है e to the power minus a t u t, ये सिग्नल है e to the power minus a t u t, ये सिग्नल है e to the power minus a t u t, ये सिग्नल है e to the power minus a t u t, ये सिग्नल है e to the power minus a t u t। ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं आपको बोलूंगा इसको फोल्ड कर दो, टाइम रिवर्स कर दो, t is equal to minus t put कर दो, तो इसका मिरर इमेज आपको जो दिखेगा वो ऐसा दिखेगा। ये मिरर इमेज है, मिरर इमेज कब बनता है, फोल्ड कब होता है, टाइम रिवर्स कब होता है, जब आप t को माइनस टी पुट करते हो। तो इन दोनों t में माइनस टी कर दोगे तो ये हो गया e to the power a t u of minus t, ठीक है। अब जब मैं इन दोनों को ऐड करूंगा तो ध्यान से देखिए, राइट हैंड साइड में ये एक्सपोनेंशियल है, लेफ्ट में ये एक्सपोनेंशियल है, तो ये आपका दोनों का एड अप हो गया। तो ये हो गया e to the power minus a mod of t, which is obviously equal to e to the power minus a t u t plus e to the power of a t u of minus t, ठीक है। E to the power of minus a t u t plus e to the power of a t u of minus t. Okay, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि इस सिग्नल की आपको एनर्जी निकालनी है, e to the power minus a mod of t की आपको एनर्जी निकालनी है। मैं भी स्टार्ट कर रहा हूं। So next question is find find energy of x of t is equal to e to the power minus a mod of t. Energy का फॉर्मूला क्या होता है? एनर्जी का फॉर्मूला है सिग्नल के स्क्वायर को इंटीग्रेट कर दो, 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 सिग्नल के स्क्वायर को इंटीग्रेट कर दो। So e to the power minus a mod of t, इसका एक्सप्रेशन है e to the power minus a t for positive time and e to the power of a t for negative time. चलिए सो एनर्जी में स्टार्ट करता हूं मैं। सो देखिए माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी है तो पहले left half of the signal देख लेते हैं। सो देखो ये left half of the signal है। Left half of the signal मतलब नेगेटिव टाइम, नेगेटिव टाइम में जो भी सिग्नल का मैग्नीट्यूड दिख रहा है उसको स्क्वायर कर दो, तो e to the power a t का स्क्वायर करोगे तो e to the power of two a t आएगा।
फिर जीरो से इंफिनिटी ये पॉजिटिव टाइम, ये पॉजिटिव टाइम में भी सिग्नल को स्क्वायर कर दो तो ये e to the power minus two a t आएगा, e to the power minus two a t आएगा। दोनों में ऑब्वियसली वेरिएबल t है तो यहाँ पे इंटीग्रेशन dt होगा। अब इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है, आपका आंसर शायद आ भी चुका होगा, मैं भी सॉल्व कर लेता हूं। So this is e to the power two a t divided by two a, limit is minus infinity से जीरो, और e to the power minus two a t divided by minus two a, limit is zero to infinity. तो this will become e to the power zero minus e to the power minus infinity divided by two a, और ये हो गया e to the power minus infinity minus e to the power zero divided by minus two a. तो ये देखो, ये कुल मिला के आपका left half of the exponential है, ये आपका right half of the exponential है। राइट हाफ हमने पहले ही सॉल्व किया हुआ था, ये देख लो दिख रहा है कि ये वन अपॉइंट टू ए है। इसको भी मैंने जस्ट लेफ्ट का राइट कर दिया, साइज और शेप तो एग्जैक्टली सेम है, तो इसकी एनर्जी भी कैलकुलेट करके भी आपको आ गई one upon two a, one upon two a plus one upon two a, इसकी एनर्जी आ गई वन अपॉन ए जूल्स। तो यहाँ पे कंक्लूजन आप ऐसे भी देख सकते हैं, कंक्लूजन आप ऐसे भी देख सकते हैं कि ये सिंगल साइडेड है, तो इसकी एनर्जी अगर आप देखोगे तो ये वन अपॉन टू ए है, ठीक है। और अगर मैंने राइट राइट का लेफ्ट भी कर दिया तो भी एनर्जी सेम ही दिख रही है, तो ये one upon two a joules. और जब मैं इन दोनों को ऐड कर दूंगा तो इसकी एनर्जी जो है वन अपॉन ए जूल्स। तो ये दोनों को ऐड करके वन अपॉन ए, मतलब एक साइड की energy one upon two a, इसकी एनर्जी भी one upon two a, one upon two a plus one upon two a is equal to one upon a. तो ये आपका कैलकुलेशन है, ये आपका कैलकुलेशन वाला पार्ट है। यस बिल्कुल करेक्ट, ये आपका कैलकुलेशन वाला पार्ट है, ये आपका कैलकुलेशन वाला पार्ट है, ये आपका कैलकुलेशन वाला पार्ट है। ओके, अब अगर मैं बोलूं कि एक ट्रायंगुलर सिग्नल लेता हूं मैं और इसकी एनर्जी निकालनी है, ट्रायंगुलर सिग्नल की एनर्जी निकालनी है। सो ट्रायंगुलर सिग्नल जो स्टैंडर्ड होता है A triangular T by tau. So ये हाफ विथ टाउ होती है, इसकी हाफ विथ टाउ होती है, मतलब ये माइनस टाउ से टाउ होगा। हाफ विथ टाउ होती है मतलब ये माइनस टाउ से टाउ होगा और मैग्नीट्यूड होगा ए। हाफ विथ की अगर आप बात करोगे तो हाफ विथ इसकी टाउ होती है, तो ये माइनस टाउ से जीरो हो गया और ये जीरो से टाउ हो गया और इसका मैग्नीट्यूड ए हो गया, एंड इसका जो मैग्नीट्यूड है वो ए हो गया, इसका जो मैग्नीट्यूड है वो ए हो गया, इसका जो मैग्नीट्यूड है वो आपका ए हो गया।
इसका जो मैग्नीट्यूड है वो आपका ए हो गया। तो यहां पे इक्वेशन भी आपको पहले से पता है, ये हमने डिस्कस किया है डिटेल में। तो इक्वेशन की अगर आप बात करोगे तो जैसे y is equal to m x plus c था, याद है, y is equal to m x plus c के फॉर्म में लिखते थे। तो इस लाइन का स्लोप जो है माइनस ए अपॉन टाउ है। ये सब हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, ऐसा नहीं कि मैं आपको यहाँ पे अभी शो कर रहा हूं, डिराइव कर रहा हूं, ऑलरेडी पूरा डिस्कस्ड है। इसमें जो आपका intercept on the y axis है वो ए है। यहाँ पे इस लाइन में आपका m जो है वो आपका a upon tau है, dy upon dx, और इसका भी इंटरसेप्ट आपका a ही है। ये सब हमने डिटेल में ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। तो हमारे पास सीधे इक्वेशन आपको पता होना चाहिए, इसका सीधे सीधे इक्वेशन पता होना चाहिए कि a triangular, ये इसको मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिखता हूं, ठीक है। There is a concept कि मैं नेक्स्ट स्लाइड में क्यों लिख रहा हूं, कॉन्सेप्ट देखिए। सो, इसका जो इक्वेशन है a triangular t by tau, ये सब इक्वेशन आपको स्टैंडर्ड इक्वेशन है, धीरे धीरे आपको हैबिचुअल हो जाना चाहिए। सो, ये है a times one minus mod of t by tau, और ये कब के लिए है, जब आपका मॉड ऑफ टी जो है वो टाउ से कम है, and this is equal to zero for mod of t greater than tau. अब इसी को मैं टाउ जो है, ये देखो मॉड ऑफ टी है ना, टाउ से जो कम है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों के लिए अलग अलग इक्वेशन लिखूंगा, इसकी इक्वेशन अलग है, इसकी इक्वेशन अलग है, ठीक है, दोनों की इक्वेशन अलग है, दोनों की इक्वेशन अलग है, दोनों की इक्वेशन अलग है। तो ये आपका हो जाएगा, ध्यान से देखिए, माइनस टाउ से जीरो के बीच में, माइनस टाउ से जीरो के बीच में। तो आप अगर ध्यान से देखोगे तो माइनस टाउ से जीरो मतलब mod of t minus t है, मॉड ऑफ टी अगर माइनस टी है तो ये हो गया a times one plus t by tau, and zero से टी के बीच, सॉरी जीरो से टाउ के बीच में तो मॉड ऑफ टी पॉजिटिव है, मॉड ऑफ टी अगर पॉजिटिव है तो ये हो गया a one minus t by tau, a one minus t by tau, और इसके बाहर जो है वो सिग्नल आपका जीरो हो गया, इसके बाहर जो है सिग्नल आपका जीरो हो गया, इसके बाहर जो है सिग्नल आपका जीरो हो गया। अब आपको क्या करना है, एनर्जी अगर इसकी निकालनी है मुझे, अगर मुझे इसकी एनर्जी निकालनी है, अगर मुझे इसकी एनर्जी निकालनी है, अगर मुझे इसकी एनर्जी निकालनी है तो एनर्जी क्या होता है, सिग्नल के स्क्वायर को इंटीग्रेट कर दो, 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 सिग्नल के स्क्वायर को इंटीग्रेट कर दो।
सिग्नल के स्क्वायर को इंटीग्रेट कर दो, सिग्नल के स्क्वायर को इंटीग्रेट कर दो, सिग्नल के स्क्वायर को इंटीग्रेट कर दो। तो चलो इसकी एनर्जी निकल जाएगी। सो ध्यान से देखो, इसकी एनर्जी हो जाएगी माइनस टाउ से जीरो के बीच में, माइनस टाउ से जीरो के बीच में A times one plus t by tau whole square d t plus zero से tau A one minus t by tau whole square d t. अब ये मैं अभी सॉल्व नहीं करूंगा, ये आपकी प्रैक्टिस के लिए। आपको चाहिए होता है ना कि सर प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस करना है, तो चलो इसको आप बाद में प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। इसको आप बाद में प्रैक्टिस कर लेंगे, इसको आप बाद में प्रैक्टिस कर लेंगे। एंड जब आपका आंसर आएगा तो वो सही है कि नहीं उसके लिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूं। इसका जो आंसर आना चाहिए वो होना चाहिए two by three A square tau. This should be the answer. तो अगर ये आंसर आएगा मतलब आपने कैलकुलेशन सही किया, अगर ये आंसर आएगा मतलब आपने कैलकुलेशन सही किया, ठीक है। अगर ये आंसर आएगा मतलब आपने कैलकुलेशन सही किया है, ठीक है। ओके, यहां पे मैं आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और बताता हूं, ठीक है। यहां तक नोट हो गया, तो ये आपकी प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। ये आपको सॉल्व करना है इंटीग्रेशन, एंड ऐसे इंटीग्रेशन से आपको बिल्कुल भी दूर नहीं भागना है। सिग्नल एंड सिस्टम में अगर आप फुल मार्क्स स्कोर करना चाहते हो तो ये बहुत ही बेसिक रिक्वायरमेंट है, इतनी कैलकुलेशन आपकी अच्छी होनी ही चाहिए। ये बहुत ही बेसिक लेवल वाला है, मतलब आप समझ लो कुछ भी एडवांस नहीं है, it is very basic, आना ही चाहिए, मतलब आना ही चाहिए इतना, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। हाँ, तो यहाँ पे आ, एक कॉन्सेप्ट और अगर मैं बताऊं तो ध्यान से देखिए, जैसे कुछ सिग्नल्स मैं बना रहा हूं जो कि ना लेफ्ट और राइट एक ही जैसे दिखते हैं। जैसे आप अगर देखोगे तो ये एक्सपोनेंशियल सिग्नल है, ये देखो लेफ्ट और राइट एक ही जैसे दिखते हैं। ये ट्रायंगल होगा तो भी लेफ्ट और राइट एक ही जैसा दिखता है, रेक्टेंगल होगा तो भी देखो लेफ्ट और राइट। तो ये कुछ ऐसे सिग्नल्स हैं, ये कुछ ऐसे सिग्नल्स हैं जिनमें आप वाई एक्सिस में खड़े होके यहां देखोगे तो भी सिग्नल वैसे ही दिखेगा, वाई एक्सिस में खड़े होके पॉजिटिव टाइम पे देखोगे तो भी सिग्नल वैसे ही दिखेगा।
राइट हैंड साइड में भी ऐसा दिखेगा। देखो व्यू, अगर आप वाई एक्सिस पे खड़े हो तो ये साइड भी सेम दिख रहा है सिग्नल का, ये साइड भी सेम दिख रहा है, सेम विद this one. हालांकि आगे जाके हम इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं। इवन सिग्नल्स बोलते हैं, these are even signals, इनको बोलते हैं इवन सिग्नल्स। इसके बारे में बहुत ज्यादा डिटेल्स हम पढ़ेंगे, बट अभी के लिए जस्ट एक बहुत ही बेसिक सा पॉइंट एनर्जी सिग्नल में यूज हो रहा है, तो मैं आपको वो पार्ट बस बता रहा हूं। इन सारे सिग्नल्स में, for all of them, for all even signals. Even signals मतलब क्या? इवन सिग्नल्स मींस जो लेफ्ट और राइट दोनों में एक जैसे दिखते हैं। अगर आप वाई एक्सिस पे खड़े हो, लेफ्ट और राइट एक जैसे दिखते हैं, वो होते हैं आपके इवन सिग्नल्स। तो जितने भी इवन सिग्नल्स हैं उसके लिए हमारे पास एक कंक्लूजन है कि जो एनर्जी का फॉर्मूला हमारे पास होता है, जो एनर्जी का फॉर्मूला हमारे पास होता है माइनस इंफिनिटी से infinity x square of t d t, minus infinity से infinity x square of t d t. क्योंकि दोनों तरफ सेम है तो अपने कैलकुलेशन को आसान करने के लिए आप क्या कर सकते हो, कोई भी एक साइड का निकाल लो। जैसे मैंने जीरो से इंफिनिटी निकाल दिया, कोई भी एक साइड का निकाल के आप उसको डबल कर दो, क्योंकि लेफ्ट और राइट तो एक जैसा दिख रहा है, मतलब शेप भी सेम है, मैग्नीट्यूड भी सेम है। एक जैसा दिखने का मतलब है शेप भी सेम होना चाहिए, मैग्नीट्यूड भी सेम होना चाहिए। तो भाई आप कोई एक साइड का निकाल के उसको डबल कर दो। इसका बेनिफिट आप कहां लोगे? इसका बेनिफिट आप लोगे यहां पे कि भाई ये मैं दो दो इंटीग्रेशन सॉल्व करूं, ये दिख रहा है ना, ये ट्रायंगल है, दोनों तरफ एक जैसा दिख रहा है, तो भाई दो इंटीग्रेशन को सॉल्व करने की जगह एक इंटीग्रेशन सॉल्व करो और उसको डबल कर दो। मींस आप इसको ऐसा भी कर सकते हो, आप इसको ऐसा भी कर सकते हो कि आपने ये इंटीग्रेशन को सॉल्व करके उसको डबल कर दिया। तो ये हो गया जीरो से tau A one minus t by tau whole square d tau d t. अब और आसान हो गया आपके लिए, अब आपके लिए ये और ज्यादा आसान हो गया, ठीक है, अब आपके लिए ये और ज्यादा आसान हो गया। तो आप एक साइड का निकाल के उसको डबल कर दो, लेकिन ये उन्हीं सिग्नल्स के लिए वैलिड है जिसको इवन सिग्नल्स बोलते हैं। और इवन सिग्नल कैसे होते हैं? जो पॉजिटिव टाइम और नेगेटिव टाइम दोनों में एक जैसे दिखते हैं, साइज भी सेम होता है और शेप भी सेम होता है, ठीक है, साइज भी सेम होता है और शेप भी सेम होता है, ठीक है। अच्छा, अब एक नए कॉन्सेप्ट पे चलते हैं, let us go to the new concept. Okay, so देखो, न्यू कॉन्सेप्ट क्या है कि भाई हमने डिस्कस किया था पीरियोडिक सिग्नल्स के लिए पावर का फॉर्मूला क्या होता है। पीरियोडिक सिग्नल्स के लिए पावर का फॉर्मूला क्या होता है? पीरियोडिक सिग्नल्स के लिए पावर का फॉर्मूला होता है कि भाई एवरेज वैल्यू के फॉर्मूले में x को स्क्वायर कर दो। एवरेज वैल्यू तो आपको निकालने आता ही है। एवरेज वैल्यू में अगर आप x को स्क्वायर कर दोगे, एवरेज वैल्यू के फॉर्मूले में अगर आप x को स्क्वायर कर दोगे तो वो पावर बन जाएगा। So one upon t integration over t, x को स्क्वायर कर दो dt, like this, x को स्क्वायर कर दो dt, x को स्क्वायर कर दो dt, x को स्क्वायर कर दो dt, x को स्क्वायर कर दो dt। अब नॉन पीरियोडिक सिग्नल या ए पीरियोडिक सिग्नल, मतलब जो पीरियोडिक नहीं है, ए पीरियोडिक या नॉन पीरियोडिक, मतलब जो पीरियोडिक नहीं है, जो पीरियोडिक नहीं है उनका भी हम पावर निकाल सकते हैं। उसके लिए फॉर्मूले में थोड़ा सा चेंज होगा। कैसे चेंज होगा देखो, पावर होगा limit t tends to infinity one upon two times of t integration minus t से t x square of t dt। देखो ऐसे सिग्नल्स जो पीरियोडिक नहीं है, जैसे एक एग्जांपल मैं आपको बताऊं, जैसे एक एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो रेक्टेंगल सिग्नल ले लेते, ये पीरियोडिक नहीं है, ये रेक्टेंगल सिग्नल ले लेते, माइनस टाउ बाई टू से tau by two, magnitude is a, ये पीरियोडिक नहीं है। हम इसमें क्या करते हैं, ये सिर्फ रेक्टेंगल की बात नहीं बता रहा हूं मैं, कोई भी सिग्नल जो पीरियोडिक नहीं है। अब पता है मैं क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा कि देखो आप बोलोगे ये सिग्नल नॉन पीरियोडिक है, ठीक है, बट मैं बोलूंगा कि नहीं ये पीरियोडिक है। तो आप बोलोगे कि सर रिपीट होता हुआ तो नहीं दिख रहा है, तो मैं बोल रहा हूं रिपीट होता हुआ दिख रहा है, इंफिनिटी में जाके रिपीट हो रहा है, आपको दिख ही नहीं रहा है। इंफिनिटी तो देख ही नहीं सकते हो ना, इनफाइनाइट टाइम पे तो देख ही नहीं सकते हो, इंफिनिटी पे जाके रिपीट हो रहा है।
मतलब हर नॉन पीरियोडिक सिग्नल एक पीरियोडिक सिग्नल हो सकता है जिसका टाइम पीरियड इंफिनिटी हो। तो ये हमने वही किया है भाई। पावर निकालने के लिए मुझे टाइम पीरियड चाहिए, पावर निकालने के लिए मुझे टाइम पीरियड चाहिए। तो भाई time period non periodic signal का इंफिनिटी कर दिया मैंने। तो भाई इंफिनिटी पे हमेशा कभी भी इक्वल टू इंफिनिटी करते हैं, लिमिट ही अप्लाई करते हैं। इनफाइनाइट पुट करना तो इनफाइनाइट पुट करने के लिए सीधे थोड़ा ना इनफाइनाइट पुट करते हैं, इनफाइनाइट पुट करने के लिए लिमिट यूज करते हैं। Limit capital T tends to infinity. Aperiodic signal है, लेकिन मैं बोल रहा हूं हर ए पीरियोडिक सिग्नल, हर नॉन पीरियोडिक सिग्नल को आप एज्यूम कर सकते हो कि वो भी एक पीरियोडिक सिग्नल है जिसका टाइम पीरियड इंफिनिटी है। तो ये time period equal to infinity आ गया, ये time period equal to infinity आ गया, ये one upon two times of T, time period infinity आ गया, one upon two times of T. अब एवरेज निकालना है तो अगर मैं माइनस टी से टी कर रहा हूं तो कितना ड्यूरेशन है ये, two times of capital T है ना, तो मैंने टू टाइम्स ऑफ टी से डिवाइड किया, एवरेज ही तो निकालना है भाई। टी में इंटीग्रेट किया तो टी से डिवाइड किया, माइनस टी से टी तो टू टी में इंटीग्रेट किया तो टू टी से डिवाइड किया। तो आप बोलोगे sir two times of T क्यों किए, तो मैं बोलूंगा कि आप सिंगल टी भी ले सकते हो। देखो यहां पे आप चाहो तो माइनस टी बाई टू से टी बाई टू, देखो कुल मिला के बात यह है कि माइनस टी बाई टू से T by two, one upon T, limit T tends to infinity x square of T d T. But यहां पे एक चीज ध्यान रखना, ये टी में अगर मुझे इंटीग्रेट करना है ऐसे तो कोई भी साइकिल चूज नहीं करूंगा, लेफ्ट और राइट इक्वल चूज करूंगा, मतलब माइनस टी बाई टू से T by two, minus T by two से T by two, minus T by two से T by two. Aperiodic के पावर के फॉर्मूले में आप कोई भी एक साइकिल चूज नहीं करेंगे, क्योंकि वैसे तो पीरियोडिक दिख ही नहीं रहा है ना, वो वैसे तो पीरियोडिक दिख ही नहीं रहा है, तो यहां पे ये लिबर्टी नहीं है कि कोई भी एक साइकिल, जैसे यहां पे पीरियोडिक सिग्नल के कैपिटल टी में आप कोई भी एक साइकिल चूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, choose any one cycle, periodic ही है। लेकिन ये पीरियोडिक है नहीं, हम इसको फोर्स कर रहे हैं कि भाई तू भी पीरियोडिक है और तेरा टाइम पीरियड इंफिनिटी है, और तेरे को रिपीट होते हुए हम इसलिए नहीं देख पाते हैं क्योंकि तू इनफाइनाइट में जाके रिपीट होता है। तो ऐसे केसेस में आप जीरो से टी नहीं ले सकते, तो आप क्या लोगे, माइनस टी बाई टू से टी बाई टू। ये देखो ये टी ड्यूरेशन है तो ये टी से डिवाइड की, ये टू टी ड्यूरेशन है तो ये टू टी से डिवाइड किए, तो यार दोनों इक्वल है, लेकिन मैं ये यूज करूंगा, क्यों, उसका रीजन भी है।
यार ये टी बाई टू में ना कैलकुलेशन डिफिकल्ट हो जाएगा, मतलब इसके कंपैरिजन में टी बाई टू से ऐसा कुछ नहीं है कि डिवाइड बाई टू करने से कोई कैलकुलेशन एकदम इधर उधर हो जाएगा, लेकिन कंपेयर अगर मैं करूंगा तो ये ज्यादा आसान है। और भाई हमारी तो फिलोसॉफी ये है कि भाई काम को आसान करना, अननेसेसरी कॉम्प्लेक्स तो करना ही नहीं है। तो this is also correct, this is also correct. मैं ये यूज करूंगा, आप भी ये यूज कीजिए, कैलकुलेशन इसमें आसान होती है इससे कंपेयर करने में। वैसे तो ये भी डिफिकल्ट नहीं है, बट इन दोनों के कंपेयर में ये मतलब ये जो है और ज्यादा आसान है, ठीक है, ये जो है और ज्यादा आसान है। हाँ, सो हर्ष मैंने बता दिया टू टी होने का रीजन आपके पूछने से पहले ही शायद हो गया, समझ में आ गया। मैं यूज करके दिखाऊंगा तो और आसान होगा। अभी देखने में लग रहा है कि सर पता नहीं क्या नया चीज आ गया है, don't worry, दो क्वेश्चन करेंगे एकदम इजी हो जाएगा। दो क्वेश्चन करना है बस, ठीक है हर्ष, क्लियर हो गया। बाकी सभी लोग सेशन को लाइक कर दो जल्दी से, हमारे हर सेशन को अपने को लाइक करना है, ठीक है, हर सेशन को जाके लाइक करना है। हाँ ठीक है, फिर चलो यूज करते हैं, ठीक है, यूज करते हैं। ओके, एक बार फिर से लिख लेता हूं, power of aperiodic non periodic signals, power of aperiodic या non periodic signals. Good morning, good morning, good morning all of you. So power is equal to limit t tends to infinity one upon two times of t integration minus t से t x square of t dt, x square of t dt, x square of t dt, x square of t dt। चलो यूज करके दिखाता हूं मैं इसको। क्वेश्चन करते हैं, find power of a rectangle t by tau.
Find power of a rectangle t by tau. So यार कभी भी किसी सिग्नल का ग्राफ या उसका इक्वेशन पता हो तो बहुत ज्यादा आसान लगता है, ठीक है, थोड़ा देखने में कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ यार सिग्नल के बारे में पता है तो हम कुछ भी निकाल सकते हैं उस सिग्नल के बारे में। तो माइनस टाउ बाई टू से tau by two, magnitude is a, ठीक है। तो पावर का फॉर्मूला क्या है भाई? पावर का फॉर्मूला है limit capital T tends to infinity, ठीक है, capital T tends to infinity one upon two T, one upon two times of T minus T से T x square of T d T. ये जो फॉर्मूला हमने लिखा था बस वही यूज किया हमने, नथिंग एल्स। ये जो फॉर्मूला हमने लिखा था वही यूज किया हमने, ओके। तो ये हो गया limit t tends to infinity one upon two times of t. फॉर्मूले में तो माइनस टी से टी है, लेकिन मेरा सिग्नल तो सिर्फ माइनस टाउ बाई टू से टाउ बाई टू एग्जिस्ट कर रहा है ना। चलो माइनस टाउ बाई टू से tau by two x square of t d t. अच्छा, x square of t d t भी क्यों? माइनस टाउ बाई टू से टाउ बाई टू तो ए एग्जिस्ट कर रहा है ना, तो ये हो गया ए स्क्वायर डी टी। तो ये आ गया आपका limit t tends to infinity. इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो ए स्क्वायर टाउ आ गया डिवाइडेड बाई टू टी। भाई टी टेंड्स टू इंफिनिटी है तो डिनोमिनेटर इंफिनिटी है, तो आंसर कितना आ गया? जीरो। आंसर कितना आ गया? जीरो। आंसर कितना आ गया? जीरो। एक इसका बढ़िया सा कंक्लूजन बताता हूं, ठीक है, एक इसका बढ़िया सा कंक्लूजन बताता हूं, ध्यान से देखो। पावर है limit t tends to infinity one upon two times of t minus t से t x square of t dt। आप अगर ध्यान से देखोगे तो यार ये इंटीग्रेशन, सिर्फ ये part of the integration energy के जैसा नहीं दिख रहा है। ये देखो, ये आपको सीधे सीधे एनर्जी के जैसा नहीं दिख रहा है। टी तो टेंड्स टू इंफिनिटी है ना, and for energy signals, for energy signals energy is equal to finite. मतलब माइनस टी से t x square of t d t is equal to finite.
Minus t से t, x square of t d t is finite. तो आपका पावर कितना हो गया? आपका पावर हो गया limit t tends to infinity one upon two times of t into a finite value. जो भी उसकी एनर्जी होगी, जो भी होगा फाइनाइट ही होगा ना। एग्जैक्टली ऐसा ही, एग्जैक्टली यही बोल रहा हूं। ये जो इंटीग्रेशन है ये कुल मिला के आपको क्या दे रहा है? एनर्जी दे रहा है ना। एनर्जी सिग्नल्स के लिए ये फाइनाइट होगा, जैसे ए स्क्वायर टाउ फाइनाइट आया था। भाई कुछ भी हो, one two three five seven, क्या फर्क पड़ता है, फाइनाइट है ना। तो finite quantity divided by t zero, तो ये आपका जीरो ही आएगा। तो आप इसको सीधे सीधे कंक्लूड कर सकते हो। Always always word is important, always power of energy signal zero मिलेगा, power of energy signal zero मिलेगा, power of energy signal zero मिलेगा, power of energy signals zero मिलेगा। Always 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 always. तो यहां पे ऑलरेडी हमारे पास कल की क्लास में कंक्लूजन था, ऑलरेडी हमारे पास कंक्लूजन था energy of power signals is equal to infinity. Now we have power of energy signals is equal to zero. This is an important result for us, definitely important result. ठीक है, जल्दी से नोट करो, कॉफी बोलना। तो पावर का फॉर्मूला लगा के भी देखते हैं ना, थोड़ा सा इधर शिफ्ट कर दो, दिख नहीं रहा कोने वाला मेरे को। हाँ, अब यहां पे पावर यार हमने निकाल के तो नहीं देखा ना सर, आप ये पावर तो जीरो करवा दिए, मतलब एक ऐसा सिग्नल ले लिए जीरो आ गया, ये फॉर्मूले में तो कॉन्फिडेंस ही नहीं आया। तो चलो एक बढ़िया सा क्वेश्चन लेता हूं ताकि फॉर्मूला हमें समझ में आए। तो देखो, find power of X of t is equal to a times u of t. X of t is equal to a times u of t. भाई मैं पहले ही बना के दिखा देता हूं, ए पीरियोडिक सिग्नल है, यूनिट स्टेप सिग्नल कोई पीरियोडिक सिग्नल नहीं होता है। यूनिट स्टेप सिग्नल पीरियोडिक नहीं होता है, aperiodic like this. Magnitude is a, this magnitude is zero. Magnitude is a, magnitude is zero. Magnitude is a, magnitude is zero. Aperiodic signal, तो एक्सप्रेशन कौन सा यूज करेंगे? Power of aperiodic signal. तो ये ए पीरियोडिक सिग्नल है, रिपीट नहीं होता है, ए पीरियोडिक सिग्नल। तो पावर का कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे? Limit t tends to infinity one upon two times of t minus t से t x square of t dt, minus t से t x square of t dt। चलो भाई यूज करो। So power is limit t tends to infinity one upon two t minus t से t x square of t dt. So power is equal to limit t tends to infinity one upon two times of t. अब देखो फॉर्मूले में तो माइनस टी से टी है, लेकिन नेगेटिव टाइम पे तो मेरा सिग्नल जीरो है, नेगेटिव टाइम पे तो मेरा सिग्नल जीरो है, तो इस लिमिट को मैं चेंज कर दूंगा जीरो से टी, क्योंकि भाई नेगेटिव टाइम पे तो सिग्नल जीरो है ना, जीरो को इंटीग्रेट करेंगे तो जीरो ही आएगा। पॉजिटिव साइड में मैग्नीट्यूड कितना हो गया ए, तो ये हो गया ए स्क्वायर। अब आप इसको सॉल्व करोगे, limit t tends to infinity one upon two times of t, तो ये आपका आ गया ए स्क्वायर टी, और यहां से ये दोनों टी कैंसिल आउट हो गए, यहां से ये दोनों टी कैंसिल आउट हो गए, यहां से ये दोनों टी कैंसिल आउट हो गए, तो ये हो गया limit t tends to infinity a square by two हो गया, ए स्क्वायर बाई टू हो गया, ए स्क्वायर बाई टू हो गया, ए स्क्वायर बाई टू हो गया।
सो देखो यूनिट स्टेप सिग्नल जिसका मैग्नीट्यूड कैपिटल ए है उसका पावर कितना आ गया, ए स्क्वायर बाई टू। अब आपको ये टी देखो कैंसिल हो गया तो समझ में भी आ गया कि भाई हमेशा जीरो नहीं मिलेगा। भाई पिछले में जीरो मिला इसका मतलब क्या, यहां पे आपको जीरो मिल गया इसका मतलब क्या, हमेशा थोड़ी ना जीरो मिलेगा। तो जनरली ये आपका टी के टर्म्स में आएगा और टी और टी कैंसिल आउट हो जाएगा तो कांस्टेंट मिलेगा, जैसा कि यहां पे हुआ। ये देखो जैसा कि यहां पे हुआ, ये टी के टर्म्स में मिला तो ये टी और टी कैंसिल आउट हो गया और ये कांस्टेंट मिला। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी से मिलता जुलता कुछ ले लेते हैं। So next question, find power of x of t is equal to a. अब यार ये x of t equal to a क्या है, ये कैसा सिग्नल है? X of t equal to a का मतलब तो ये होगा ना कि उसका मैग्नीट्यूड हमेशा a है। X of t equal to a का तो मतलब ये होगा ना कि magnitude is always equal to a. X of t equal to a का तो मतलब ये होगा ना कि magnitude is always equal to a. D C signal, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे डीसी सिग्नल जिसका मैग्नीट्यूड a है। We are talking about a D C signal जिसका magnitude a. We are talking about a D C signal जिसका मैग्नीट्यूड a। तो भाई ये भी तो ए पीरियोडिक सिग्नल है। चलो पावर का फॉर्मूला यूज करो। Power is equal to limit t tends to infinity one upon two t minus t से t x square of t dt. So this will become limit t tends to infinity one upon two t. And अगर आप ध्यान से देखोगे तो माइनस टी से t पूरे ड्यूरेशन में मैग्नीट्यूड a है, तो ये हो गया a square d t. Minus t से t complete duration, D C signal है ना यार, जो भी फॉर्मूले में जितना भी ड्यूरेशन है सब a होगा, डीसी सिग्नल है, ऑलवेज कांस्टेंट a। सो ये हो जाएगा limit t tends to infinity one upon two times of t a square into two t. और अगेन यहां पे अगर आप देखोगे तो ये टू टी कैंसिल आउट हो जाएगा और आंसर आपका आ गया ए स्क्वायर। आंसर आपका आ गया power is equal to a square. Answer आ गया power is equal to a square. Answer आ गया power is equal to a square. Answer आ गया power is equal to a square. So आपका D C signal is a power signal, power आ गया आपका ए square. Thirty thirty power is equal to a square. Okay, यहां पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो अब हमारे पास एक चौथी कैटेगरी आ गई। ये देखो, फर्स्ट कैटेगरी है finite magnitude finite duration. Any signal with finite duration and finite magnitude is always energy signal, is always energy signal. ये पहला था हमारे पास, ध्यान से देखिए, ये पहला है, ये फर्स्ट। सेकेंड कैटेगरी था इनफाइनाइट ड्यूरेशन, बट सेकेंड है infinite duration, infinite duration but magnitude tends to zero as mod of t tends to infinity is always energy signal. Again, is always energy signal, is always energy signal. Exponential is the best example for these signals. Double-sided exponential, double-sided exponential. Exponential signals are the best example for this one. Double-sided exponential. So ये थी आपकी सेकंड कैटेगरी, ये थी आपकी सेकंड कैटेगरी। अब थर्ड कैटेगरी थी periodic signals are always periodic signals are always power signals. So best example था साइन या कॉस वाला, तो पावर लिखने की नीड नहीं है, सिंपल ये लिख लेते हैं A sine omega t plus phi या A cos omega t plus phi, like this. ये आपका पावर सिग्नल। अब हमारे पास है फोर्थ कैटेगरी जो अभी हमने पढ़ा है, infinite duration, infinite duration but constant magnitude. Example A u of t या x of t is equal to A are always power signal, are always power signal, are always power signal. Constant magnitude को भी एक बार यहां पे शो कर लेता हूं मैं। यूनिट स्टेप सिग्नल है और डीसी सिग्नल है। सो, देखो, unit step signal infinite duration but constant magnitude and D C signal constant magnitude. So this is A and this is A u of t. So ये आपका फोर्थ कैटेगरी लाइक this, ये आपका फोर्थ कैटेगरी, ये आपका फोर्थ कैटेगरी। हाँ, ये मैं कल बता दिया था बेटा, लेकिन ये नहीं बताया था ना, ये आज बताया हो तो इसलिए एक साथ लिखना है ताकि कंक्लूजन तो आपके पास एक साथ होना चाहिए ना। वो तीन अलग लिखाऊंगा, एक अलग लिखाऊंगा। अब इसके बाद और भी देखिए, ऑल अदर सिग्नल्स जो इन चारों कैटेगरी में नहीं आते, all other signals, all other signals जो इन चारों कैटेगरी में नहीं आते, they are neither energy nor power signal.
They are neither energy nor power signal. They are neither energy nor power signals. They are neither energy nor power signals. They are neither energy nor power signals. जैसे एग्जाम्पल भी बता देता हूं, अब आप ध्यान से देखो, जैसे कि रैम्प सिग्नल या एक ऐसा एक्सपोनेंशियल जो कि इंफिनिटी तक जा रहा है, ये सब किसी भी कैटेगरी में नहीं आएंगे। ध्यान से देखो, रैम्प सिग्नल ये किसी भी कैटेगरी में नहीं आएंगे। This is R of t. ये एक्सपोनेंशियल सिग्नल लेकिन इंक्रीजिंग, कन्वर्जिंग नहीं, डाइवर्जिंग वाला, ऐसा like this, e to the power a t u t, e to the power a t u t. ये सब नाइदर एनर्जी नॉर पावर, ये दोनों, और ऐसा कोई भी सिग्नल जो इसमें से नहीं होता है, all of them are neither energy nor power signal. All of them are neither energy nor power signal. All of them are neither energy nor power signal. एक एग्जांपल दिखाता हूं। So find energy and power of R of t. R of t ramp signal, ठीक है, एनर्जी एंड पावर निकालना है। सो, पहले तो हमें एक बेसिक इक्वेशन पता होना चाहिए कि इसका ग्राफ, इसका इक्वेशन क्या होता है। सो, ये इक्वेशन है t, ये इक्वेशन है जीरो और ये है are of t, ठीक है। सो are of T होता क्या है? R of t is equal to t for positive time and it is equal to zero for negative time. चलो स्टार्ट करते हैं। एनर्जी निकालना है, निकालो। चलो एनर्जी क्या होता है? सिग्नल के स्क्वायर को इंटीग्रेट कर दो, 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 सिग्नल के स्क्वायर को इंटीग्रेट कर दो। तो सिग्नल तो भाई जीरो से इंफिनिटी है बस, तो जीरो से इंफिनिटी क्या इक्वेशन फॉलो कर रहा है? टी फॉलो कर रहा है, तो t square d t. T square का इंटीग्रेशन क्या होता है? T cube by three. Limit क्या है? जीरो टू इंफिनिटी। ये आ गया इंफिनिटी, ये आ गया इंफिनिटी, ये आ गया आपका इंफिनिटी।
Okay, then अगर मैं पावर की बात करूं तो भाई ए पीरियोडिक सिग्नल है, limit t tends to infinity one upon two times of t minus t से t x square of t d t. So ये हो गया limit t tends to infinity one upon two times of t. अब देखो फॉर्मूले में तो माइनस टी से टी है, तो भाई लेफ्ट हैंड साइड में तो सिग्नल हमारा जीरो, सिर्फ राइट हैंड साइड में एग्जिस्ट करेगा, राइट हैंड साइड में एग्जिस्ट करेगा तो ये जीरो से टी हो गया और ये हो गया टी स्क्वायर डी टी, और टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन है t cube by three. So limit t tends to infinity one upon two times of t, t cube by three, चलो एक स्टेप लिख ही लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, और लिमिट है जीरो से टी, तो limit t tends to infinity one upon two times of t और ये आ गया टी क्यूब बाई थ्री। तो इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा limit t tends to infinity, एक टी कैंसिल आउट भी हो जाएगा तो ये टी स्क्वायर बाई सिक्स आ गया and which is equal to infinity. तो भाई एनर्जी भी इनफाइनाइट, पावर भी infinite, neither energy nor power. Energy भी इनफाइनाइट, पावर भी infinite, neither energy nor power, neither energy nor power. Energy भी इनफाइनाइट, पावर भी infinite, neither energy nor power, neither energy nor power. Okay, अच्छा, एनर्जी और पावर सिग्नल की डेफिनेशन क्या थी? A signal with finite energy, a signal with finite energy, energy signal होगा।
A signal with finite energy energy signal होगा। वैसे ही हमने लिखा था a signal with finite power. यहां पे क्वेश्चन पूछ रहा हूं मैं आपसे, याद रखिएगा, बताइए आंसर, अभी क्वेश्चन पूछूंगा। Is power signal. A signal with finite power is power signal, ठीक है। A signal with finite power is power signal. अच्छा, एनर्जी ऑफ रेक्टेंगुलर सिग्नल कितना होता है? Square tau. तो ये कौन सा सिग्नल है? Energy signal. अगर आप पावर देखोगे तो पावर भी तो मैं आपको निकाल के दिखाया था ना रेक्टेंगुलर सिग्नल का, पावर तो जीरो आया था, तो जीरो तो फाइनाइट होता है। तो क्या इसको मैं पावर सिग्नल लिख दूं? तो क्या इसको मैं पावर सिग्नल लिख दूं? This is my doubt to you, this is my question to you, can you answer this one? Harsh, ऐसा कोई भी नहीं मैं कंक्लूजन कर सकता हूं। हर्ष देखो, पावर इंफिनिटी है, एनर्जी जीरो, नो, ऐसा कोई कंक्लूजन नहीं हो सकता हर्ष, नो सच कंक्लूजन जो आप बोल रहे हो। हाँ, यहां मेरे क्वेश्चन का आंसर दो कि भाई रेक्टेंगल तो एनर्जी सिग्नल है ना, लेकिन उसका पावर तो जीरो आ गया। जीरो क्या होता है? जीरो तो फाइनाइट होता है ना, जीरो तो फाइनाइट होता है, जीरो तो फाइनाइट होता है। Can you answer this one कि भाई ये तो पावर सिग्नल हो गया, रेक्टेंगल एनर्जी है कि पावर है? एनर्जी है। तो बेसिकली यहां पे आपके लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि मेरे भाई, a signal with non zero finite power, zero नहीं होगा, नॉन जीरो फाइनाइट पावर, लेकिन ये जीरो हो गया तो नो, ये पावर सिग्नल नहीं है। नॉन जीरो फाइनाइट पावर, तो जीरो पावर अगर है तो वो पावर सिग्नल नहीं होगा। तो इसमें नॉन जीरो लिखना नहीं है आपको, इसमें लिखना है non zero. A signal with non zero finite power is power signal. अब आपका हाँ पावर जीरो है तो it is not a power signal, yes, but पहले अगर मैं नॉन जीरो नहीं लिखूंगा तो फाइनाइट है, तो भाई जीरो तो फाइनाइट होता है, जीरो तो फाइनाइट होता है, ठीक है। तो this is correct one. अब इसी को मैं नेक्स्ट स्लाइड में और अच्छे से लिख लेता हूं, ठीक है। सो कंक्लूजन या statement, a signal with finite energy A signal with finite energy is said to be a signal with finite energy is said to be energy signal. And my next statement will be a signal with non-zero, non-zero finite power is said to be power signal. Is said to be power signal. A signal with non-zero finite power is said to be power signal. Non-zero finite power is said to be power signal. Session को लाइक कर देंगे सभी लोग, जो लोग बाद में रिकॉर्डेड देखेंगे वो लोग भी लाइक करेंगे, अभी भी जो देख रहे हैं सभी लोग लाइक कर दो। ओके।